Hello friends, welcome to our YouTube channel MunniDas. So friends, आज के वीडियो में हम Mutual Fund के जो पांच Major Risk Ratio है उसके बारे में हम डिटेल्स में बात करने वाले हैं और सही Mutual Fund kaise chune, ऑलरेडी इसके ऊपर एक डिटेल्स वीडियो है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो उस वीडियो को जरूर जाके देखिएगा। तो उस वीडियो में मैंने बहुत सारी चीज़ें एनालिसिस किए थे एंड ये जो Risk Ratio है इस चीज़ को मैंने स्किप रखा because इस चीज़ को अगर मैं उस वीडियो में बताने जाती तो वीडियो का लेंथ काफ़ी बड़ा हो जाता, क्योंकि सही Mutual Fund सिलेक्ट करने के लिए ये Risk Ratio को जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि ये जो Risk Ratio है ये कैसे काम करता है, उसके बाद क्या होने से आपका फंड सही है। ठीक है, तो दोस्तों Risk Ratio analysis करने के लिए हम पहले भी वैल्यू रिसर्च जो वेबसाइट है उसको यूज़ किए थे, तो आज भी हम वैल्यू रिसर्च वेबसाइट को यूज़ करेंगे। तो चलिए लेट ना करके चलते अभी हम स्क्रीन पे, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल में नए हो तो please subscribe my channel and hit the bell icon.
तो फ्रेंड्स पहले हमें गूगल में चले जाना है एंड हमें सर्च करना है वैल्यू रिसर्च, ठीक है। तो दोस्तों वैल्यू रिसर्च जैसे कि आप देख सकते हो आप साइड में आपको इधर देखने के लिए मिल रहा है value research guide to mutual funds, right. तो हम क्या करेंगे, इसके ऊपर हम सिंपली क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस आ जाता है। जैसे कि मैंने अपना ईमेल आईडी से इधर लॉगिन किया है। अगर आपने लॉगिन नहीं किया तो इस वैल्यू रिसर्च में लॉगिन करने से, ठीक है, आपके सामने ये पूरा पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको थोड़े नीचे स्क्रॉल करना है एंड नीचे आप देख सकते हो इधर आपको देखने के लिए मिल रहा है एक्सप्लोर फंड्स स्कैनर्स, राइट। आपको क्या करना है, इसी के ऊपर सिंपली आपको क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स जब भी आप क्लिक करते हो तो आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस आ जाता है। जैसे कि आप आप साइड में देख सकते हो equity flexi cap, right, and flexi cap के ऑल फंड्स आपके सामने आ जाता है। तो दोस्तों अगले दिन हमने ये एनालिसिस किए थे कि आपको, ठीक है, सही फंड्स आपको कैसे सिलेक्ट करना है, आप कैसे सही फंड्स को एनालिसिस कर सकते हो। तो उस दिन हम रिस्क के बारे में नहीं बताया because अगर हम रिस्क के बारे में डिटेल्स में बात करने जाते तो वीडियो का लेंथ काफ़ी बड़ा हो जाता, और रिस्क एक ऐसी चीज़ है जो आपको डिटेल्स में जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी फंड्स के अपसाइड में आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि फंड्स का एनवी इतना है, ठीक है, फंड्स ने इतना परसेंटेज रिटर्न्स दिया है, बट फंड्स में जो रिस्क जो आपको देखने के लिए मिलता है, रिस्क में बहुत सारे Ratio होता है, उन सारे Ratio के बारे में डिटेल्स में आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, तभी आप सही फंड्स को सिलेक्ट कर सकते हो, राइट। तो आप देख सकते हो इधर आपको देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है, कि इतने सारे फंड्स है और फंड्स में आप देख सकते हो स्टार मार्क है, यहाँ पे आप देख सकते हो फाइव स्टार है, उसके बाद one star, two star, three star, one star, right. उसके बाद है आप देख सकते हो अनरेटेड। तो हमें क्या करना है, सही फंड्स को सिलेक्ट करने के लिए हमें इस अनरेटेड एंड वन जो स्टार मार्क है इसको हमें, ठीक है, अनटिक कर देना है। मतलब कि जब भी हम सर्च करेंगे तो हमारे सामने two marks, five marks, four, three marks वाला जो Mutual Funds है वो सब आ जाएगा।
और ये जो आप स्टार मार्क देख रहे हो, ये स्टार मार्क वैल्यू रिसर्च के द्वारा दिया गया है। तो वैल्यू रिसर्च ने जो स्टार मार्क दिया है वो वैल्यू रिसर्च ने रिसर्च करके दिया है, लेकिन हम क्या देखेंगे, हम टू स्टार, ठीक है, two star, three star, four star, five star में भी, ठीक है, हम उन सारे फंड्स को एनालिसिस करेंगे, बिकॉज ये वैल्यू रिसर्च ने खुद एनालिसिस किया है। बट जब भी हम कोई भी राइट फंड्स को सिलेक्ट करके उसमें हम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो उसके पहले हमको पर्सनली एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है, राइट। तो हम क्या करेंगे, ये जो unrated and one star mark है, ठीक है, इसको हम अनटिक कर देंगे। इसलिए आपको क्या करना है, इसलिए आपको ये जो आप साइड में आपको देखने के लिए मिल रहा है अदर फिल्टर्स, हम क्या करेंगे, इस अदर फिल्टर्स में चले जाएंगे। ओके, अदर फिल्टर्स में जाने के बाद आपको क्या करना है, इस जो अदर्स वाला ऑप्शन है इधर पे आप देख सकते हो रेटिंग सिक्स है, ठीक है, आप देख सकते हो इधर रेटिंग आपको देखने के लिए मिल रहा है, रेटिंग सिक्स है। तो हम क्या करेंगे, इसी जो एरो आइकन आपको देखने के लिए मिल रहा है इसके ऊपर हम सिंपली क्लिक करेंगे। ओके, सो फ्रेंड्स, क्लिक करने से आप देख सकते हो five star, four star, three, two star, one star, इन सारे बॉक्स में क्या है, इन सारे बॉक्स में टिक है, इसलिए पेज में हम लोगों को देखने के लिए मिल रहा है। और नीचे भी आप देख सकते हो अनरेटेड में भी टिक है। दैट्स वाई हम लोगों के सामने unrated one, two star, three, four star all funds हम लोगों को देखने के लिए मिल रहा है। तो इधर से हम क्या करेंगे, इधर से हम simply unrated and one star जो Mutual Fund है, वन स्टार दिया गया म्यूचुअल फंड्स को हम लोग अनटिक कर देंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो अप्लाई वाला ऑप्शन है आपको सिंपली अप्लाई कर देना है। ओके, तो इधर से आप देख सकते हो उन सारे फंड्स आ गया है जिसमें, ठीक है, फाइव स्टार है, टू स्टार है, थ्री स्टार है, तो ये सब आ गया है। तो ऐसे में क्या होता है, आप बहुत इजीली कोई भी राइट फंड को एनालिसिस करके सिलेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों और एक चीज़ मैं दिखा देती हूँ, उस दिन में मैंने दिखाया, आज भी दिखा देती हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो इक्विटी फ्लैक्सी कैप, राइट, तो फ्लैक्सी कैप का ऑल फंड्स है। अगर आप चाहते हो लार्ज कैप या फिर मल्टी कैप या फिर मिड कैप के फंड्स को देखना, इसलिए आपको क्या करना है, अगेन आपको अदर फिल्टर्स में चले जाना है एंड उसके बाद आपको इधर कैटेगरी वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। तो इधर से आप देख सकते हो इधर आपको देखने के लिए मिल रहा है इक्विटी फ्लैक्सी कैप बॉक्स में टिक है, राइट। तो अगर आप चाहते हो कि मिड कैप या फिर लार्ज कैप या फिर आप स्मॉल कैप में देखना चाहते हो, फॉर एग्जांपल के लिए हम इधर करते हैं लार्ज कैप, राइट। तो लार्ज कैप Mutual Funds देखने के लिए आपको लार्ज कैप में टिक करना है एंड फ्लैक्सी कैप में आपको अनटिक कर देना है, उसके बाद आपको अप्लाई कर देना है। ओके, तो इधर से आप देख सकते हो इक्विटी लार्ज कैप का फंड्स आ गया है, नीचे आप देख सकते हो फिफ्टी नाइन फंड्स है। ओके, एंड, uh, जो कि थ्री स्टार है, उसके बाद टू स्टार, उसके बाद फाइव स्टार, फोर स्टार वाला जो Mutual Fund है ये आपके सामने आ गया है। तो ऐसे में क्या होता है, बहुत इजीली आप सही फंड को, ठीक है, एनालिसिस कर सकते हो। तो दोस्तों ये आपने देख लिया कि टू स्टार मार्क से लेके फाइव स्टार मार्क तक Mutual Funds को आप कैसे देख सकते हो, राइट। तो दोस्तों उस दिन हमने फ्लैक्सी कैप में पराग पारिख जो फ्लैक्सी कैप है, ठीक है, उसी फंड्स में हमने एनालिसिस किए थे एंड हम लास्ट में जो रिस्क वाला Ratio है उसको हमने एनालिसिस नहीं किया। तो चलिए पराग पारिख जो फ्लैक्सी कैप है उसको हम रिस्क में जो हम लोगों को देखने के लिए मिलेगा उसको हम एनालिसिस करेंगे। उसके बाद हम खराब एंड अच्छे फंड्स को भी देखेंगे, ठीक है, ताकि आपको रिस्क का Ratio जो है वो आपको सही से पता चले, राइट। तो वो था फ्लैक्सी कैप। तो हम इसलिए क्या करेंगे, हम अगेन अदर्स फिल्टर्स में जाएंगे, उसके बाद हमको कैटेगरी में चले आना है एंड हमको क्या करना है, फ्लैक्सी कैप को सिलेक्ट करना है, उसके बाद अप्लाई कर देना है, ओके। तो दोस्तों ये है पराग पारिख फ्लैक्सी कैप। तो आप देख सकते हो इधर फाइव स्टार दिया गया है वैल्यू रिसर्च की तरह। तो आपको क्या करना है, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। तो इधर से आप देख सकते हो ये जो फंड्स है इसने थ्री इयर्स में 22.21% का रिटर्न्स दिया है। उसके बाद एनएवी ग्रोथ आप देख सकते हो जिसको हम नेट एसेट वैल्यू बोलते हैं, जो कि है सेवेंटी थ्री रुपीज़। तो आपको क्या करना है, इस अदर वाला जो ऑप्शन है आपको सिंपली इस अदर वाला ऑप्शन के ऊपर चले जाना है। तो इधर जो देखना पड़ता है expense ratio, benchmark, launch date, उसके बाद है रिस्कोमीटर, एसेट्स। तो इन सारी चीज़ें के बारे में मैं ऑलरेडी, ठीक है, Mutual Fund kaise chune उस वीडियो में डिटेल्स में मैंने बात किया, तो इस वीडियो में इन सारी चीज़ों को स्किप कर लूँगी, ठीक है। तो आप साइड में आप देख सकते हो रिस्क वाला जो ऑप्शन है, हमें क्या करना है, इस रिस्क वाला ऑप्शन के ऊपर चले जाना है। तो आप नीचे देख सकते हो ये वाला पेज ओपन हो जाता है जहाँ पे आपको बहुत टाइप का Ratio देखने के लिए मिलता है, जो कि है मेन रिटर्न, उसके बाद है standard deviation, Sharpe ratio, Sortino ratio, beta and alpha, right. And नीचे आप देख सकते हो ये है पराग पारिख फ्लैक्सी कैप, ये है हम लोगों का फंड जो फंड हमने सिलेक्ट किया। एंड नीचे आप देख सकते हो S and P B S E five hundred T R I, ये होता है बेंचमार्क, ओके। तो बेंचमार्क क्या है, अगर आप Mutual Fund kaise chune उस वीडियो को देखते हो तो आपको डिटेल्स पता चल जाएगा। तो दोस्तों ये जो रिस्क का Ratio है, इस Ratio के बारे में आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप साइड में आपको देखने के लिए मिल जाता है कि फंड्स ने इतना रिटर्न्स दिया है, उसके बाद एनवी ये है। बट दोस्तों ये जो रिस्क है, ये रिस्क काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है कोई भी सही Mutual Fund सिलेक्ट करने के लिए, राइट। तो पहले तो हम ये बात करेंगे मेन रिटर्न, ठीक है। मेन रिटर्न आप देख सकते हो ये जो फंड है, फंड ने मेन रिटर्न दिया है 22.73% का एंड उसके बाद बेंचमार्क का जो रिटर्न है 18.75 का, ठीक है। तो ये रिटर्न है। तो मेनली जो है standard deviation, Sharpe ratio, Sortino ratio, beta, alpha, तो एक एक करके हम बात करेंगे। तो दोस्तों ये जो स्टैंडर्ड डिविएशन है इधर आपको देखने के लिए मिल जाता है दो नंबर, तो ये दोनों नंबर का हम डिफरेंस करेंगे, ठीक है। मतलब कि ये दोनों नंबर का डिफरेंस करके हमें ये पता चलता है कि इसका standard deviation, Sharpe ratio, Sortino ratio ठीक है कि नहीं, ओके। तो इधर जो आपको नंबर देखने के लिए मिल रहा है ये दोनों नंबर के बारे में हम बात करेंगे, लेकिन उसके पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ये जो स्टैंडर्ड डिविएशन है, ठीक है, इसका मतलब क्या है, राइट। तो इधर आपको ये आइकन देखने के लिए मिल रहा है, अगर आप जानना चाहते हो इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। तो आप देख सकते हो इधर लिखा हुआ है a measure of the total volatility of a fund, the higher the standard deviation the greater the volatility of the fund, okay.
तो दोस्तों ये जो स्टैंडर्ड डिविएशन है एक स्टैटिस्टिकल मेजर है जो डेटा पॉइंट्स की डिस्परिजन या फिर वेरिएबिलिटी के क्वांटिफाई करता है और ये Mutual Funds के रिटर्न्स को वॉलेटिलिटी को इंडिकेट करता है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो स्टैंडर्ड डिविएशन है, सपोज that अगर ये स्टैंडर्ड डिविएशन काफ़ी ज़्यादा है, इसका मतलब ये है कि आपका फंड्स काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी है और जब ज़्यादा वॉलेटिलिटी होगा इसमें आपका, ठीक है, इसमें आपका मतलब कि प्रॉफिट भी ज़्यादा हो सकता है एंड आपका लॉस भी ज़्यादा हो सकता है, राइट। और दोस्तों ये जो स्टैंडर्ड डिविएशन है, ये स्टैंडर्ड डिविएशन कैसा होने से ठीक रहता है, तो आप देख सकते हो बेंचमार्क का जो स्टैंडर्ड डिविएशन है ये है 13.17, राइट। तो ये बेंचमार्क का जो स्टैंडर्ड डिविएशन है, ये फंड्स के स्टैंडर्ड डिविएशन ये दोनों नियरेस्ट में होना बहुत अच्छा होता है या फिर सिमिलर होना भी सही है। तो इधर अगर, ठीक है, ये बेंचमार्क के स्टैंडर्ड डिविएशन से आपका फंड का स्टैंडर्ड डिविएशन अगर ज़्यादा होगा, that means आपके फंड में ज़्यादा वॉलेटाइल है और ज़्यादा वॉलेटाइल के कारण प्रॉफिट एंड लॉस दोनों ही ज़्यादा हो सकता है, राइट। तो दोस्तों इसलिए फंड का स्टैंडर्ड डिविएशन आपका बेंचमार्क के स्टैंडर्ड डिविएशन से सेम या फिर नियरेस्ट में होना सही होता है, मतलब कि उससे ऊपर नहीं होना ही अच्छा है। तो आप देख सकते हो इधर जो बेंचमार्क का स्टैंडर्ड डिविएशन है यह है 13.17 एंड ये आपका फंड का स्टैंडर्ड डिविएशन जो है 11.35, 34, सॉरी, तो इसका स्टैंडर्ड डिविएशन ठीक है, ओके। तो दोस्तों हम नेक्स्ट बात करेंगे ये शार्प Ratio, ठीक है। तो चलिए इसके ऊपर हम सिंपली क्लिक करते हैं। तो दोस्तों इधर काफ़ी लंबा लिखा है शार्प Ratio के बारे में, जैसे कि आप देख सकते हो, a measure of risk adjusted performance, it indicates the excess returns generated per unit of total risk. In other words, how well an investment rewards investors for its overall volatility. A higher Sharpe ratio relative the peers reflect better risk adjusted performance. Okay. तो दोस्तों ये जो शार्प Ratio है ये Mutual Fund के रिटर्न्स को रिस्क फ्री रिटर्न के साथ कंपेयर करता है और फिर उसके उस इन्वेस्टमेंट का स्टैंडर्ड डिविएशन से डिवाइड करता है। तो इसका भी एक फॉर्मूला है, portfolio minus risk free return divide portfolio standard deviation. तो दोस्तों ये जो स्टैंडर्ड डिविएशन है इधर आपको, ठीक है, दो नंबर देखने के लिए मिलता है, जैसे कि ये जो बेंचमार्क का शार्प Ratio है ये है 1.04 एंड ये जो फंड का शार्प Ratio है ये है 1.56, राइट। तो दोस्तों इधर शार्प Ratio जो है ये शार्प Ratio आपका एक या फिर एक से ज़्यादा होना चाहिए। अगर आपका शार्प Ratio आपके जो बेंचमार्क है बेंचमार्क के शार्प Ratio से कम होता है तो दोस्तों इससे ये पता चलता है कि आपके फंड में रिस्क है, ठीक है, आपके फंड्स ने रिस्क लिया है। तो अगर ये एक से कम होता है तो इससे ये पता चलता है कि आपके फंड्स ने रिस्क लिया है। अगर एक से ज़्यादा होता है तो दोस्तों ये सही होता है। एंड जैसे कि आप देख सकते हो इधर शार्प Ratio आपको देखने के लिए मिल रहा है 1.56, ठीक है। सो फ्रेंड्स नेक्स्ट हम बात करेंगे Sortino Ratio के बारे में, ठीक है। तो चलिए इसके ऊपर हम सिंपली क्लिक करते हैं। तो आप देख सकते हो Sortino Ratio के बारे में बहुत लंबा इधर लिखा हुआ है। तो दोस्तों मैं इधर आपको समझा देती हूँ शॉर्ट्स में, ओके।
तो दोस्तों ये जो Sortino Ratio है, Sortino Ratio में स्टैंडर्ड डिविएशन के जगह डाउनसाइड डिविएशन या फिर डाउनसाइड रिस्क को यूज़ किया जाता है। डाउनसाइड डिविएशन वॉलेटिलिटी को मेजर करता है और ये सिर्फ नेगेटिव मूवमेंट्स को फोकस करता है, यानी कि सिर्फ डाउनसाइड रिस्क को कंसिडर करता है। तो इधर बेंचमार्क का जो Sortino Ratio है ये है 1.90 एंड आपके फंड्स का Sortino Ratio जो है 2.20, ठीक है। तो दोस्तों ये आपके Sortino Ratio जो है ये आपके फंड्स के Sortino Ratio बेंचमार्क के Sortino Ratio ज़्यादा होना चाहिए, because market अगर नीचे की तरफ गिरता है, ठीक है, मार्केट अगर नीचे की तरफ गिरता है, अगर इधर Sortino Ratio आपके बेंचमार्क से कम होगा तो मार्केट गिरने से आपका फंड्स उससे भी ज़्यादा गिरेगा, ठीक है, बहुत क्विकली नीचे की तरफ गिरेगा। लेकिन अगर Sortino Ratio मतलब कि आपके फंड्स के Sortino Ratio बेंचमार्क के Sortino Ratio से ज़्यादा है, that means ये जो आपका फंड्स है ये फंड्स मार्केट का कंडीशन अगर ख़राब होता है, डाउन साइड मूव करता है, तो आपका फंड्स एक लिमिट तक गिरेगा, उतना नहीं गिरेगा, राइट। तो ये क्लियर हो गया। तो Sortino Ratio आपके बेंचमार्क के रेशियो से, बेंचमार्क के Sortino Ratio से ज़्यादा होना चाहिए, जैसे कि इधर आप देख सकते हो। ओके सो फ्रेंड्स नेक्स्ट हम बात करेंगे ये Beta Ratio के बारे में, ठीक है। तो अगर आपको Beta Ratio के बारे में डिटेल्स जानना है तो इसके ऊपर क्लिक करके आप पढ़ सकते हो। ओके तो दोस्तों ये Beta Ratio क्या है, Beta का, ठीक है, एक वैल्यू स्पेसिफिक मार्केट इंडेक्स के साथ कंपेयर किया जाता है। जैसे कि इधर आप देख सकते हो बेंचमार्क जो है S and P B S E 500, तो इधर हो सकते हैं S N P, N S E 500 भी हो सकता है, तो दोनों सिमिलर है। ओके तो ये जो आपका फंड्स है, आपका फंड्स का Beta एक होता है, तो इसका मतलब ये है कि फंड्स के रिटर्न्स जनरली मार्केट के रिटर्न्स के साथ मूव किया है। अगर फंड का Beta एक से ज़्यादा है तो इसका मतलब ये है कि आपके फंड्स में वॉलेटिलिटी मार्केट से ज़्यादा है। अगर फंड्स के Beta एक से कम है तो फंड्स का वॉलेटिलिटी मार्केट से कम है। तो इसलिए ये जो Beta है ये Beta एक होना चाहिए या फिर एक से कम होना चाहिए। लेकिन अगर एक से ज़्यादा होता है तो दोस्तों इसमें वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा होता है, तो ऐसे में आपका फंड्स हो सकता है रिस्क में हो। ओके सो हम नेक्स्ट बात करेंगे Alpha Ratio के बारे में, ठीक है। तो Alpha Ratio के बारे में अगर आपको डिटेल्स में जाना है इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए, तो इधर आपको, ठीक है, डिटेल्स मिल जाता है। तो दोस्तों ये जो Alpha Ratio है, Alpha एक परफॉर्मेंस मेजर है जो Mutual Fund के एक्सपेक्टेड रिटर्न उसके एक्चुअल रिटर्न के साथ कंपेयर करता है, ठीक है। और एक पॉजिटिव Alpha का मतलब ये है कि फंड ने एक्सपेक्टेड रिटर्न से ज़्यादा रिटर्न जनरेट किया है, जबकि नेगेटिव Alpha का मतलब ये होता है कि फंड्स ने एक्सपेक्टेड रिटर्न से कम रिटर्न जनरेट किया है। तो इधर आपको देखने के लिए मिल जाता है कि आपका फंड का, ठीक है, Alpha जो है, Alpha Ratio 8.22 है और इधर आपको बेंचमार्क का जो Alpha Ratio इधर आपको देखने के लिए नहीं मिल जाता है, ठीक है, नहीं मिलता है, मतलब कि अगर आप वैल्यू रिसर्च में प्रीमियम लेते हो तो इधर आपको देखने के लिए मिल जाता है।
तो भी बात इसमें यह है कि आपके फंड्स के Alpha सही है, तो दोस्तों आपके फंड्स का Alpha सही है 8.22 है, तो ये सही Alpha है। कभी कभार कुछ फंड्स में आपको देखने के लिए मिल जाता है माइनस एट है, ठीक है, तो उस टाइप के फंड्स में Alpha बहुत कम है। तो ये आपको क्लियर हो गया। Alpha का मतलब यह है कि एक्स्ट्रा जो आपके फंड्स का मतलब कि जो टारगेट है, ये टारगेट कंप्लीट किया है कि नहीं, ठीक है। तो दोस्तों इसलिए Alpha को भी देखना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों चलिए हम और एक फंड्स को देखते हैं, ठीक है, जिसमें हम लोग इन सारे जो Ratio है, इन सारे Ratio को हम कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों चलिए इधर से एक फंड्स को सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो वैल्यू रिसर्च ने इधर टू स्टार मार्क दिया है। तो चलिए देखते हैं कि वैल्यू रिसर्च ने इधर टू स्टार मार्क क्यों दिया है इस फंड को, राइट। तो A B S L flexi cap, तो चलिए इसको हम सिलेक्ट करते हैं। तो ये दोस्तों ए बी सी एल जो फ्लैक्सी कैप है, इसका पूरा नाम है Aditya Birla Sun Life flexi cap, right. तो इधर आप देख सकते हो इस फंड ने रिटर्न दिया है 17.08% का। उसके बाद एन ई वी आप देख सकते हो। तो इधर हम क्या करेंगे, डायरेक्टली इस फंड के रिस्क पे चले जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों चलिए इधर हम रिस्क पे चले जाते हैं। तो हम इस फंड के रिस्क के बारे में बात करते हैं और इस फंड के बारे में अगर आपको जानना है तो अदर्स में जाके आप देख सकते हो। तो आप देख सकते हो A B S L flexi cap, उसके बाद है बेंचमार्क, ओके। तो आप मेन रिटर्न देख सकते हो, इस फ्लैक्सी कैप ने रिटर्न दिया है 17.32% एंड बेंचमार्क का जो है 18.75%, ओके। तो स्टैंडर्ड डिविएशन, ठीक है, बेंचमार्क का स्टैंडर्ड डिविएशन 13.17, ठीक है। एंड ये जो फ्लैक्सी सॉरी ये जो फंड्स है, इस फंड का जो स्टैंडर्ड डिविएशन है ये है 12.77। तो दोस्तों दोनों ही नियरेस्ट में है, तो इसका स्टैंडर्ड डिविएशन सही है। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे Sharpe Ratio। तो Sharpe Ratio से ये पता चलता है कि आपके फंड्स ने कितना रिस्क लिया है, राइट। तो आप देख सकते हो आपका जो शार्प, आपके फंड्स का, ये फंड्स का Sharpe Ratio जो है, जो कि है 0.96। हमको क्या पता है कि Sharpe Ratio एक या फिर एक से ज़्यादा होना सही होता है, ओके। तो आप देख सकते हो Sharpe Ratio इधर कम है, तो ये एक नेगेटिव साइड हो गया इस फंड का, राइट। उसके बाद हम बात करेंगे Sortino Ratio। तो Sortino Ratio जो है ये आपके बेंचमार्क से ज़्यादा होना चाहिए। तो आप देख सकते हो ये बेंचमार्क से कम है, क्योंकि बेंचमार्क का Sortino Ratio जो है 1.90 और इस फंड का Sortino Ratio 1.73। नेक्स्ट हम बात करेंगे Beta। तो Beta एक या फिर एक से कम होना चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हो इस फंड का Beta है 0.94, तो दोस्तों इस फंड का Beta सही है। नेक्स्ट हम बात करेंगे Alpha। तो आप देख सकते हो Alpha जो है इधर आपको देखने के लिए मिल रहा है माइनस जीरो पॉइंट फिफ्टी नाइन। तो दोस्तों इधर Alpha आप देख सकते हो माइनस में चला गया है। तो दैट्स वाई ये जो फंड्स अगर आप सिलेक्ट करते हो तो Alpha को देख के आप इस फंड को कैंसिल कर दोगे, ओके। Alpha भी कम है, उसके बाद Sharpe Ratio भी कम है। तो कोई भी फंड्स अगर आप देखते हो कि थ्री इयर्स में काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है, बट अगर आप उसके रिस्क के बारे में डिटेल्स में देखते हो तो दोस्तों ये फंड्स आपके, ठीक है, इन्वेस्टमेंट के लिए सही नहीं है। तो ऐसे करके आपको फंड्स को देखना है, returns, NAV, net asset value, सारी चीज़ें देख के आपको रिस्क भी एनालिसिस करना चाहिए, ओके।
So friends I hope कि आपको क्लियर हो गया है कि कोई भी Mutual Fund के Risk Ratio कैसे आपको एनालिसिस करना है, उसके बाद ही आपको सही Mutual Fund सिलेक्ट करना है। सो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा है। अगर वीडियो हेल्पफुल रहा है तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और कोई भी कंफ्यूजन रहे वीडियो रिलेटेड तो नीचे आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और अगर आप मेरे चैनल में नए हो so please subscribe my channel and hit the bell icon. So मिलता है नेक्स्ट ऐसी कोई लर्निंग वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day.